क्या देश के बहू को जर्सी गाय कहना सही है?
हाँ। हम्म।
रेणुका चौधरी जैसी महिला सांसद को सुपनेखा कहना क्या सही है?
हाँ। हाँ।
तो जब प्रधानमंत्री, आपने देखा होगा बंगाल के चुनाव में ओ डीडी ओ डीडी टपोरी की भाषा बोल रहे थे, तब आपने सवाल नहीं किया।
हाँ। हाँ।
तो ये सवाल उस समय भी पूछे जाने चाहिए। अब पता नहीं सुधीर चौधरी जैसा तिहारी क्या सोच कर बोलता है, ये तो उसी को पता हो।
हम्म।
देश लूटने वालों की अगर आप संख्या देखेंगे तो ऋषि अग्रवाल कोई अनपढ़ नहीं था।
हम्म।
नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या। प्रधानमंत्री जी अभिनय करना जानते हैं। प्रधानमंत्री जी जॉनी लीवर को फेल कर दिया। प्रधानमंत्री जी इमोशनल कार्ड खेलते हैं।
अच्छा।
और ये नहीं समझ में आ रहा है कि प्रधानमंत्री जी किस डर और खौफ में जीते हैं। जिस प्रधानमंत्री जी के लिए एसपीजी की विशेष व्यवस्था है और प्रधानमंत्री जी चूंकि देश के प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री जी के अंडर में सारी देश की तमाम संवैधानिक संस्थाएं आती हैं, तो अगर प्रधानमंत्री जी डर रहे हैं जुल्म से तो वो जुल्मी कौन है?
हाँ।
प्रधानमंत्री जी को स्पष्ट कहना चाहिए।
उन्होंने कहा है, उन्होंने उन्होंने कहा है जुल्म बढ़ेगा, जुल्म होगा।
कैसे बढ़ेगा? तो फिर प्रधानमंत्री के पद पर रहने का कोई मतलब नहीं होता है। प्रधानमंत्री जी को इस्तीफा दे देना चाहिए। जब प्रधानमंत्री के ऊपर जुल्म बढ़ सकता है तो हम जैसे आम नागरिकों के ऊपर क्या होगा, ये प्रधानमंत्री जी को देश के जनता के सामने में रखना चाहिए।
अच्छा।
क्योंकि प्रधानमंत्री जी जिस सुरक्षा घेरे में रहते हैं वहाँ परिंदा पर नहीं मार सकता है। तो आप सोच सकते हैं कि प्रधानमंत्री जी की जो आशंका है वो हमारे हिसाब से निराधार है और प्रधानमंत्री जी आखिर देश को गुमराह कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
प्रधानमंत्री जी को ये बताना चाहिए कि एसपीजी सुरक्षा है, विशेष विमान और इतने महंगे महंगे बुलेट प्रूफ कार होने के बावजूद अगर प्रधानमंत्री असुरक्षित हैं तो हिंदुस्तान की 140 करोड़ आवाम जो भगवान भरोसे जी रही है, जिनके लिए कोई सुरक्षा की व्यवस्था नहीं है प्रधानमंत्री के कैंपेयर में, तो सोच सकते हैं कि हम
हम्म।
क्या लगता है पंकज जी, ऐसा क्यों बोल रहे हैं प्रधानमंत्री जी?
भारतीय। प्रधानमंत्री जी अभिनय करना जानते हैं। प्रधानमंत्री जी जॉनी लीवर को फेल कर दिया। प्रधानमंत्री जी इमोशनल कार्ड खेलते हैं।
अच्छा।
और प्रधानमंत्री जी अगर इमोशनल कार्ड नहीं खेलते, अगर प्रधानमंत्री की बातों में थोड़ी सी भी सच्चाई है तो प्रधानमंत्री को देश के सामने में साफ और स्पष्ट तरीके से रखना चाहिए। क्योंकि भारत एक ऐसा देश है जहां एक से एक सुरमा, एक से एक क्रांतिकारी, एक से एक देशभक्त पैदा लिया। और आप जानते होंगे जब हमारा देश गुलाम था तो भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, सुभाष चंद्र बोस, तमाम शरीखे लोग पैदा लिए जिन्होंने फांसी के फंदे को चूमा, लेकिन अपनी भारत माँ पर आँच नहीं आने दिया और देश को आज़ाद कराया।
लेकिन आपने एक चीज और नोटिस की होगी, जब रिजल्ट आए थे तो मीडिया लगातार दावे कर रही थी कि दिल्ली में भाजपा भाजपा, लेकिन जब रिजल्ट आया तो केजरीवाल जी की जीत हुई। उसी के बाद सुधीर चौधरी ने ब्लैक एंड व्हाइट में कहा है कि जो ज्यादा वोट परसेंट केजरीवाल को मिला है वो अनपढ़ लोगों का मिला है।
अब पता नहीं सुधीर चौधरी जैसा तिहारी क्या सोच कर बोलता है, ये तो उसी को पता हो।
देश लूटने वालों की अगर आप संख्या देखेंगे तो ऋषि अग्रवाल कोई अनपढ़ नहीं था।
हम्म।
नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या, तमाम जो लोग थे, या गौतम अडानी, ये सब कोई अनपढ़ आदमी नहीं है जिसने देश लूटा और देश का पैसा गबन कर लिया।
हाँ। हम्म।
तो ये पढ़े लिखे लोग जिनकी बुद्धि जीव खा गई, जो अपने आप को बुद्धिजीवी कहते हैं, जिनके कारण जिनको देश के प्रति बोलना चाहिए, वो लोग देश को गुमराह कर रहे हैं।
हाँ। हम्म। अच्छा।
अनपढ़ लोगों को तो बैंक लोन भी नहीं देती है।
किन लोगों की बात कर रहे हैं जो देश को गुमराह कर रहे हैं?
निश्चित तौर पर तिहारी जैसा ही आदमी देश को गुमराह कर रहा।
अच्छा, पत्रकार पत्रकार है, एक सीनियर पत्रकार है।
अमित शाह जी ने भी तो बोला था, आप भूल गई।
हम्म।
फिर एक भी, अरे सुनो ना, अरे सुनो यार, पत्रकार है तो क्या हुआ, रावण भी तो साधु बन के गया था, तो भगवा पहन लेने से रावण कोई साधु तो नहीं हो गया ना।
लेकिन सीनियर पत्रकार हैं, इज्जत से बात करें थोड़ी। हाँ। हाँ। तभी तो कांग्रेस ने मोदी जी को रावण बता दिया था, कांग्रेस हार गई gujrat में।
अब यही चीज आप लोगों को, अगर मोदी जी ने क्या क्या नहीं कहा, क्या देश के बहू को जर्सी गाय कहना सही है?
क्या? हाँ। हम्म।
रेणुका चौधरी जैसी महिला सांसद को सुपनेखा कहना क्या सही है?
हाँ। हाँ।
तो जब प्रधानमंत्री, आपने देखा होगा बंगाल के चुनाव में ओ डीडी ओ डीडी टपोरी की भाषा बोल रहे थे, तब आपने सवाल नहीं किया।
हाँ। हाँ।
तो ये सवाल उस समय भी पूछे जाने चाहिए।
वो सुधीर चौधरी जी ने ये कहा है कि जो विकास नहीं चाहती लोग मुफ्तखोरी में फंस के वोट दे दी केजरीवाल को।
और निश्चित तौर पर
यहाँ
अच्छा, मोदी जी के राज में खूब विकास हो रहा है,
हाँ तो
बोल
हुआ ना?
विकास मोदी जी
नहीं रहा विकास,
क्या विकास हो रहा भाई?
विकास कर रहे हैं ना।
कह नहीं रहे विकास।
विकास हुआ महंगाई का, विकास हुआ बेरोजगारी का, विकास हुआ माँ बहन बेटियों पर जो हमले हो रहे, जो उनके साथ बलात्कार हो रहे, विकास हुआ जहरीली शराब बेचने वालों का, विकास हुआ बार बार ड्रग्स के जो रैकेट पकड़े जाते हैं उसमें विकास हुआ।
अच्छा। हम्म। आप इतने विकास,
जिस आप भाषण
आप केवल पंकज जी को सारे विकास दिख रहे हैं, लेकिन जनता तो फिर भी भाजपा को चुन रही लगातार। gujrat में आपने देख ली।
जनता, आपने शायद जनता के पास गए नहीं होंगे, आप भाजपा कार्यालय जाती होंगी और आपको भाजपा का विकास दिखता होगा, भाजपा के लोग दिखते होंगे।
अच्छा, सवाल पूछ लो तो भाजपा कार्यालय की बात कर रहे हैं।
आप gujrat में गांव-गांव गई थी, मैं 1500 से अधिक गांवों का दौरा किया था।
हाँ गए थे। हाँ।
मुझे गांव में उज्ज्वला योजना के नाम पर जो घोटाला है, जो शौचालय के नाम पर घोटाला है, जो आयुष्मान कार्ड के नाम पर घोटाला है, जो फसल बीमा के नाम पर घोटाला है, वो सारे घोटाले हमारे को नजर आए।
हाँ। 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 हाँ।
फिर कैसे जीत गए?
तो मोदी जी तो तो वोट भी तो जनता ने ही दिया ना, वो कौन सी जनता थी?
जनता ने वोट नहीं दिया।
तो किसने दिया?
<coughs> gujrat के उद्योगपतियों ने अपने मजदूरों को डराया धमकाया कि अगर भाजपा को वोट नहीं दोगे हम नौकरी से निकाल देंगे, वो उसकी जीत है।
हम्म। हाँ।
gujrat में अर्धसैनिक बलों को मतदान केंद्र से दूर रखा गया, वो उसकी जीत है।
हाँ। अच्छा, तो यूपी तो यूपी में क्या हुआ?
जो 20 लाख EVM चुनाव आयोग से गायब हैं, उसकी जीत है। जो बिल्किस 20 लाख EVM चुनाव आयोग से गायब हैं,
EVM चोरी हो गए हैं बीस लाख।
हम्म।
तो उस EVM, वो EVM है कहाँ? आखिर चुनाव आयोग, अरे भाई तो ये कांग्रेस, आप नहीं समझे, वो कांग्रेस के नेताओं से आप सवाल पूछिए, मैं कोई किसी पार्टी में नहीं हूँ।
लेकिन कांग्रेस तो सवाल ही नहीं उठा रही, विपक्ष सवाल नहीं उठा रही।
क्या आपको क्या लगता है बीस लाख?
और आपसे सवाल, जब भी आप पत्रकारिता करते हैं, मेरा हाथ जोड़कर विनती है कि आप सवाल, आप देश के मुद्दे पर बात कीजिए, बेरोजगारी पर बात कीजिए, महंगाई पर बात कीजिए, शिक्षा पर बात कीजिए, स्वास्थ्य पर बात कीजिए, आप सरहदों की सुरक्षा पर बात कीजिए, आप बात कीजिए कि चाइना ने जो ज़मीनें हथिया ली उस पर बात कीजिए।